So hello everyone, welcome to my channel Commerce Notes. आज हम एक वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर करेंगे जो कि फाइव मार्क्स में आपको Cost Accounting सब्जेक्ट से बनता है, या फिर अगर आपके किसी भी सब्जेक्ट में ये टॉपिक है, इन दोनों के बीच का डिफरेंस है जो हम आज करेंगे इस वीडियो में, तो उन सब के लिए वीडियो रेलिवेंट है। आज का क्वेश्चन एक डिफरेंस के ऊपर होगा, difference between perpetual inventory system and periodically inventory system क्या होता है वो देखेंगे। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वो कर देना, शेयर भी कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ, एंड सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो वो भी आपको कर देना है। ऑलरेडी हमने बहुत सारे क्वेश्चन आंसर्स किए हैं, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे उसका लिंक प्लेलिस्ट का, तो आप जाके वहाँ पे देख सकते हैं। सिलेबस को भी डिस्कस किया गया है, जो नए बच्चे हैं वो देख सकते हैं। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। ये हमारा डिफरेंस है, आपको ऐसे ही डिफरेंस देना है अगर एग्जाम में आ जाए। ये फाइव मार्क्स में आपसे पूछा जाता है, ठीक है, बहुत बार पूछा भी गया है, ठीक है। तो या तो आपको एक particular like perpetual inventory system के ऊपर नोट आ जाएगा, ठीक है, या फिर पीरियोडिकल इन्वेंट्री सिस्टम के ऊपर नोट आ जाएगा, या इन दोनों के बीच में डिफरेंस आ जाएगा। तो अगर नोट आ गया तो इसी साइड की चीज़ लिख देना, और अगर पीरियोडिकली इन्वेंट्री सिस्टम का नोट आ गया तो उसके साइड की चीज़ें लिख देना, और अगर डिफरेंस आ गया तो ये दोनों आपको लिख देने हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, छोटी सी वीडियो होगी, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। PerpetualInventory System क्या होता है? तो कह रहे हैं under this system record of receipt and issue of material is maintained by the store department on a continuous basis. इसमें क्या होता है ना, ये एक ऐसा सिस्टम है जिसमें आप ना रिकॉर्ड रखते हो रिसिप्ट का, और कब कब आप क्या है मटेरियल को रिसीव कर रहे हो और कब कब उस मटेरियल को इशू कर रहे हो परचेजिंग डिपार्टमेंट को, वो सारा का सारा रिकॉर्ड आप लिखते हो स्टोर डिपार्टमेंट में, ठीक है, कॉन्टिन्यूस बेसिस पे मेंटेन किया जाता है वो स्टोर डिपार्टमेंट के द्वारा कॉन्टिन्यूस बेसिस में, उसे कहते हैं perpetual inventory system. Periodical inventory system क्या होगा, इस सिस्टम के अंदर जो स्टॉक है ना उसको फिजिकली जाके वेरीफाई किया जाता है at the end of fixed interval. कि एक अब देखो ना यहाँ पीरियोडिकली लिखा है, पीरियोडिकली का मतलब एक टाइम पीरियड, तो एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बाद क्या है वो फिक्स्ड होता है कि हाँ इतने इतने टाइम बाद आपको जाके देखना है। तो स्टॉक को फिजिकली वेरीफाइड किया जाता है, ठीक है। No record of receipt and issue of material are maintained. यहाँ पे कोई रिकॉर्ड ऑफ रिसिप्ट की कब आपने रिसीव किया, कब आपने इशू किया, उसे आप मेंटेन नहीं करते हो, आप बस फिजिकली वेरीफाई करके जाते हो वहाँ पे। यहाँ पे रिकॉर्ड मेंटेन कर रहे हो, यहाँ पे फिजिकली जाके देख रहे हो, वेरीफाई कर रहे हो, ओके। सेकंड है हमारा it involve the maintenance of record like bin card. अब आप रिकॉर्ड कर रहे हो तो किसमें करोगे, बिन कार्ड में करोगे, स्टोर लेजर्स में करोगे, है ना। तो इसमें क्या है, इनको मेंटेन करते हो आप किसमें, PerpetualInventory System में। ये क्या करता है, ये शो करता है कि कितना रिसिप्ट क्या इशू किया, कितना बैलेंस पड़ा हुआ है स्टॉक का, ऑल द टाइम ये क्या है यहाँ पे पता लगता रहता है। अच्छा, पीरियोडिकली इन्वेंट्री सिस्टम में क्या होता है, बिन कार्ड्स और स्टोर लेजर को नहीं मेंटेन किया जाता, बिकॉज यहाँ पे तो आप जाके देख के आ रहे हो ना, तो यहाँ पे क्या है जो स्टॉक आइटम्स है उनको फिजिकली क्या है काउंट किया जाता है और उसके बाद उनको वैल्यू किया जाता है, वैल्यूड किया जाता है, ओके। फिर नेक्स्ट थर्ड पॉइंट देखें तो क्या बोल रहे हैं PerpetualInventory System में कि जो PerpetualInventory System है does not require stoppage of business when stock taking is carry out. कह रहे हैं जब PerpetualInventory System चल रहा है ना, मतलब आप जाके क्या है रिकॉर्ड मेंटेन कर रहे हो कॉन्टिन्यूस बेसिस पे, तो उस टाइम पे ना आप रिकॉर्ड मेंटेन कर रहे हो तो उस टाइम पे स्टॉपेज नहीं होती है बिजनेस के, आ, मतलब बिजनेस में कोई स्टॉपेज नहीं हो जाएगी, लाइक काम नहीं रुक जाएगा, ठीक है। आप क्या है सिर्फ स्टॉक कम स्टॉक के कितने कब इशू कर रहे हो, कब क्या कर रहे हो, वो सारा बस आप लिख रहे हो। तो यहाँ पे कुछ ऐसा नहीं होता है। बट Periodical Inventory System में क्या है, नेसेसिएट होता है कि स्टॉपेज ऑफ बिजनेस, मतलब जो आपका काम है वो उस टाइम पे रुकता है और देखा जाता है कि भाई जो भी मतलब कितना है स्टॉक, ये पहले देखा जाएगा, उसके बाद क्या है फिर काम होगा स्टार्ट, ठीक है। तो यहाँ लिखा है कि Periodical Inventory System में नेसेसिएट होता है कि जो स्टॉपेज ऑफ बिजनेस है when stock taking is carry out, जब आप स्टॉक को देख रहे हो, काउंट कर रहे हो, ये सब कर रहे हो, तो वहाँ पे है एक्टिविटीज़ को रोक दिया जाता है। ओके, फोर्थ पॉइंट देख लेते हैं कि एरर एंड डिस्क्रिपेंसी होती है जो वो ईजिली यहाँ पे हम ढूंढ सकते हैं, ठीक है। ये जो सिस्टम है ये क्या है, कहीं ना कहीं स्टाफ को भी बताता है कि भाई आपके ऊपर चेक लगा हुआ है, ठीक है, आपको मतलब जो भी आप इशू कर रहे हो या फिर आप रिसीव कर रहे हो वो आपको प्रॉपर लिखना है, ठीक है। क्यों? क्योंकि कल को आके आपसे क्या है मांगा जा सकता है कोई भी रिकॉर्ड, तो आपको प्रॉपर मेंटेन करके रखना है। इससे रिड्यूस होता है रिस्क ऑफ थेफ्ट, जो चोरी का मटीरियल का अगर कोई खतरा है तो वो भी इससे रिड्यूस हो जाता है, ठीक है। और कोई भी लॉस हो जा रहा है तो ये भी क्या है पता लग जाता है। क्यों? क्योंकि आपने मेंटेन किए हुए हैं सारे के सारे रिकॉर्ड वगैरह, ठीक है। देन अगर हम पीरियोडिकली इन्वेंट्री सिस्टम की बात करें तो कोई भी एरर और डिस्क्रिपेंसी होगी यहाँ पे तो इसको ईजिली लोकेट नहीं कर सकते हो बिकॉज आप फिजिकली वेरीफाई कर रहे हो उसको, ठीक है। तो वो तो at the end of the accounting year कर रहे हो, तो इससे क्या इंक्रीज होता है रिस्क कहीं ना कहीं भाई चोरी का, लॉस का, ये सब का। फिर फिफ्थ पॉइंट देख लेते हैं हम, मोर टाइम कंज्यूमिंग है। क्यों? क्योंकि आपको क्या है इसमें बार बार क्या है अपडेट करना है, सारे बिन कार्ड बनाने हैं, स्टोर लेजर बनाने हैं, तो यहाँ पर टाइम जाता है, तो मोर टाइम कंज्यूमिंग है ये, ठीक है। क्योंकि इसमें रिक्वायर होता है कि प्रॉपर मेंटेनेंस करनी है आपको, वेरियस रिकॉर्ड्स की सारी चीज़ें मांगनी है। क्यों? क्योंकि आपके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि कल को आपसे रिकॉर्ड मांगा जाएगा तो आपको देना पड़ेगा, ठीक है। और अगर हम बात कर ले पीरियोडिक इन्वेंट्री सिस्टम की, Periodical Inventory System की, तो ये लेस टाइम कंज्यूमिंग है क्योंकि आप स्टॉक रिकॉर्ड को क्या है मेंटेन नहीं कर रहे हो, एट द एंड जाके क्या है आप उसको फिजिकली बस वेरीफाई कर रहे हो। तो ये फाइव पॉइंट्स के बेसिस पे हमने क्या है डिफ्रेंशिएट किया है, फाइव पॉइंट्स का ही आता, फाइव मार्क्स का ही आता है, तो आप ये करके आ सकते हो। तो होप आपको ये जो छोटा सा हमारा क्वेश्चन था, ये जो छोटी सी वीडियो थी, ये आपको समझ आई होगी। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you for watching this video.